सर्वेभ्यो नमो नमः। मम नाम डॉक्टर लूनेश कुमार वर्मा, व्याख्याता शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय छछानपरी, जिला रायपुर मध्ये अहं पदस्थोऽस्मि। अद्य वयं पठामः दशम्यां कक्षायां संस्कृत विषयं चतुर्थः पाठः। पाठस्य नाम अस्ति बिलासा। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं भारतीय परंपरा में किसी स्थान का नाम रखने की अनेक परंपराएं रही हैं। कभी किसी प्रसिद्ध व्यक्ति या किसी प्रसिद्ध घटना आदि के नाम पर नाम रखने की परंपरा है। जैसे हम अपने देश का नाम जानते हैं, हमारे देश का नाम है भारत। यह प्रसिद्ध राजा भरत के नाम पर यह नाम रखा गया है। इसी तरह से हम अपने प्रदेश की बात करें, छत्तीसगढ़, इसका भी नामकरण जो किया गया है इसके पीछे एक विशेष कारण रहा है। प्राचीन काल में यह स्थान जिसे हम छत्तीसगढ़ कहते हैं, पहले दक्षिण कौशल कहा जाता था और यहाँ 36 विभिन्न गढ़ हुआ करते थे, अर्थात 36 राज्य हुआ करते थे। तो 36 राज्यों या छत्तीसगढ़ का जो क्षेत्र था यह पूरा दक्षिण कौशल के नाम से जाना जाता था। आधुनिक समय में उन 36 गढ़ों या किलों या राज्यों के आधार पर वो जो दक्षिण कौशल था उसे छत्तीसगढ़ के नाम से जाना जाता है। इसी तरह से विभिन्न गांवों एवं नगरों का नामकरण जो किया जाता है उसके पीछे कुछ न कुछ विशेष कारण अवश्य होता है। आप जहां रहते हैं उस गांव का नाम या उस स्थान का नाम क्यों पड़ा यह भी आपको जानना चाहिए। ये एक खोजी प्रवृत्ति आप में होनी चाहिए, अर्थात हमारा नाम क्या है इसके पीछे कुछ न कुछ तथ्य होता है। या कहें कि हमारा जो नाम है उसका अर्थ क्या है, हमारा यह नाम क्यों रखा गया है, इन तथ्यों के विषय में हमें जानकारियां होनी चाहिए। इसी तरह से हम देखते हैं हमारे छत्तीसगढ़ में एक प्रसिद्ध स्थल है, प्रसिद्ध नगर है जिसका नाम है बिलासपुर। बिलासपुर का नाम बिलासपुर क्यों पड़ा यह हमें इस पाठ के माध्यम से पता चलेगा। बिलासपुर का नाम जो है, बिलासा नाम की एक महिला वो कैसी महिला थी, वो कैसे वह कार्य करती थी, कैसे वह साहसी थी, क्या नेक कार्य करती थी, जिसके आधार पर उस शहर का नाम, जिसको आज हम छत्तीसगढ़ की न्यायधानी कहते हैं, इस शहर का नाम उस बिलासा नामक महिला के नाम पर पड़ा है। तो उससे संबंधित पाठ आज हम पढ़ने जा रहे हैं। तो आइए सबसे पहले हम ये पाठ है बिलासा, इसको सुनते हैं। रतनपुरस्य जनपदान्तर्गते शताधिक वर्ष पूर्वं लगरा इति ग्रामात् स्वपत्न्या सह जीविकोपार्जनार्थं परशुनाम्नः कैवर्त्यः निर्गतः। तौ अपरा नद्याः तटे अतिष्ठताम्। अपरायाः तटे एकः लघुग्रामः आसीत्। परशु अर्पा नद्यां प्रतिदिनं मत्स्याखेटं करोति स्म। कालान्तरेण तस्य भार्या वैशाखा एकां स्वस्थां बालाम् अजनयत्। सा बालिका लावण्यवती आसीत्। लावण्येन तस्याः बिलासा इति नामकरणं भवत्। बिलासा शैशवकाले बालाबालैः सह क्रीडति स्म। तस्यै बालकानां क्रीडनकं क्रीडनं च रोचते स्म। बिलासा अदम्य साहसिका आसीत्। एकदा सुप्तं बालं नीत्वा वृकः पलायनं कुर्वन् आसीत्। तदा बिलासा वृकं दण्डेन ताडयित्वा बालकं मुक्तं कृत्वा मातरं समार्पयत्। बालकैः सह बिलासा मल्लकौशलं शिक्षते स्म। तं साहसं दृष्ट्वा जनैः तस्याः दलाय ग्रामरक्षणस्य दायित्वं प्रदत्तम्। यदा वर्षाकाले अपरा नद्यां जलप्लावनं जातं तदा बिलासा नौकया जनान् सन्तारयति स्म। एवमेव सा नौकाचालनेऽपि पारंगता जाता। सा लोकनृत्यगीतयोः अपि सिद्धा आसीत्। ग्रामस्य सर्वेषु कार्यक्रमेषु सा अग्रसरासीत्।
कालान्तरे बिलासायाः विवाहः बंसी नाम्ना युवकेन सह अभवत्। बिलासा प्रतिदिनं चार तेंदु इति वन्यफलानि संग्रहणार्थं गच्छति स्म। तथा च बंसी महिषचारणाय वनं प्रति अगच्छत्। यदा सायंकाले बिलासा पत्या साकं गृहं प्रति न्यवर्तयत् तदा सहसा आखेटाय भ्रमतः राज्ञः कल्याणसायस्योपरि एकः व्याघ्रः आक्रमणं कृतवान्। तं विलोक्य बिलासा व्याघ्रं कुन्तेन प्रहार्य राज्ञः प्राणान् अरक्षयत्। अनया कल्याणसायः बिलासया प्रभावितो भूत्वा अपरं दिवसम् अपरानद्याः द्वयोः तटयोः जागीर बिलासायै दत्तवान्। तथा च राजा रतनपुरं प्रत्यागतः। अनन्तरं तां खड्गेन अलङ्कृत्य महिला सेनापति इति पदे न्ययोजयत्। बिलासा स्वप्रयत्नेन ग्रामस्य विकासः कृतवती। तस्याः वर्धमानं प्रभावं दृष्ट्वा प्रतिवेशिनः राज्यानि तस्याः क्षेत्रे आक्रमणं कृतवन्तः। तैः सह बिलासा साहसेन युद्धम् अकरोत्। सा राज्यरक्षा कुर्वती वीरगतिं प्राप्तवती। राज्ञः कल्याणसायेन मत्स्याखेटकानां निवासस्थलं बिलासायाः सम्मानार्थं बिलासापुरम् इति नाम्ना प्रथितम्। वर्तमाने इदं बिलासपुरं छत्तीसगढ़स्य न्यायधानी अस्ति। बिलासा स्वकार्येन न केवलं स्वसमाजे अपितु समस्त छत्तीसगढ़ प्रान्ते सम्मानितास्ति। सम्प्रति छत्तीसगढ़ सर्वकारेण मत्स्यपालनक्षेत्रं प्रोत्साहनार्थं तया नाम्ना बिलासाबाई केवटिन इति पुरस्कारः प्रतिवर्षः दीयते। अपि च तया नाम्ना बिलासपुरे बिलासातालः, बिलासा कन्या स्नातकोत्तर महाविद्यालयः, बिलासा चतुष्।
पथः प्रभृतयः गौरवान्विताः सन्ति। एवमेव छत्तीसगढ़स्य पूज्या बिलासा साहस शौर्य कर्म निष्ठा क्षेत्रेषु आदर्शभूतास्ति। प्यारे बच्चों, यह है हमारा बिलासा पाठ। आइए अब इस पाठ के गद्यांश को, शब्दार्थ को, विभिन्न पदों को हम समझते हैं। प्यारे बच्चों, अभी हमने पाठ सुना बिलासा। बिलासा में जो गद्यांश आए हैं, इसके विभिन्न गद्यांशों को, पूरे पाठ के अंश को हमने भली भांति सुना। और आइए अब इस पाठ में जो गद्यांश हैं, जो शब्द हैं, उनको समझते हैं, पाठ का भाव क्या है उसको समझते हैं और अंततः बिलासा का जो साहस है, उसके कार्य हैं, उन कार्यों के विषय में हम इस पाठ के माध्यम से जानेंगे। तो हम पहला गद्यांश लेते हैं। गद्यांश आप देख पा रहे हैं। रतनपुरस्य जनपदांतर्गते शताधिक वर्ष पूर्वं लगरा इति ग्रामात् स्वपत्न्या सह जीविकोपार्जनार्थं परशुनाम्नः कैवर्त्यः निर्गतः। तौ अपरा नद्याः तटे अतिष्ठताम्। अपरायाः तटे एकः लघु ग्रामः आसीत्। परशु अपरा नद्यां प्रतिदिनं मत्स्याखेटं करोति स्म। कालान्तरेण तस्य भार्या वैशाखा एकां स्वस्थां बालाम् अजनयत्। सा बालिका लावण्यवती आसीत्। लावण्येन तस्याः बिलासा इति नामकरणं भवत्। ये गद्यांश है और इस गद्यांश का अर्थ हमको समझना है। तो सबसे पहले हमको यह देखना होगा कि इस गद्यांश में कौन-कौन से पद हैं जो हमें कठिन लगते हैं, या कहें कि कौन-कौन से पद हैं जो संधि युक्त पद हैं। देखिए, संस्कृत की विशेषता है इसमें संधि और समास से युक्त पदों की बहुलता होती है, या कहें कि संधि एवं समास का प्रयोग जो है के माध्यम से विभिन्न शब्दों का संक्षेपीकरण रूप संस्कृत में प्रस्तुत किया जाता है। इसके माध्यम से हम कम शब्दों में अधिक भाव व्यक्त करने में समर्थ हो पाते हैं। तो यहाँ इस गद्यांश में जो इस तरह के पद आए हैं, विशेषकर संधि वाले पद आए हैं, उन संधि युक्त पदों को हम पहले देखते हैं, उन सं-, उनमें कौन-कौन से पदों का योग हुआ है और इस तरह से एक संधि युक्त पद बना है, तो वहाँ से हम संधि को अलग करते हैं, अर्थात संधि विच्छेद करते हैं और देखते हैं उसमें कौन सी संधि का प्रयोग हुआ है। तो सबसे पहले हम देखते हैं जनपदांतर्गते।
यह शब्द जो है दो शब्दों से मिलकर बना है, जनपद धन अंतर्गते। यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। इसी तरह से हम आगे देखते हैं जीवकोपार्जनार्थम। यह जो शब्द है इसमें एक से अधिक संधियों का प्रयोग हुआ है। जीविका धन उप धन अर्जन धन अर्थम, इनके योग से जीवकोपार्जनार्थम यह शब्द बना है। जीविका धन उप कहते हैं, यहाँ पर गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। उपधन अर्जन कह रहे हैं, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। अर्जन धन अर्थम कहते हैं, यहाँ पर भी दीर्घ स्वर संधि, दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से बच्चों आप जानते हैं किसी शब्द में केवल एक ही संधि हो यह आवश्यक नहीं होता है। एक शब्द जो है अनेक शब्दों से मिलकर भी बना होता है, उसमें एक से अधिक संधियों का प्रयोग भी होता है, जैसे इस शब्द में हमने अभी देखा। आगे हम देखते हैं मत्स्याखेटम, मत्स्य धन आखेटम। यह जो शब्द है यह मत्स्य धन आखेटम, इन दोनों शब्दों से मिलकर बना है मत्स्याखेटम। यहाँ भी दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। इसी तरह से एक शब्द है कालांतरेण, काल धन अंतरेण इति कालांतरेण, यहाँ भी दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। नामकरणम भवत, नामकरणम धन अभवत, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से किसी भी गद्यांश को आप देखते हैं तो उसमें जो कठिन पद होते हैं, जो लंबे शब्द होते हैं, उनको आप कैसे अलग कर सकते हैं? क्या उनमें संधियों का प्रयोग हुआ है? यदि संधियों का प्रयोग हुआ है तो उन संधि पदों को आप अलग कर दीजिए, तो इससे उसका भाव या कहें कि उसका अर्थ समझने में सरलता होती है। तो यहाँ हमने संधि विच्छेद कर लिया। आइए अब गद्यांश में प्रयुक्त शब्दों को देखते हैं, उनके अर्थों को जानने का प्रयास करते हैं। साथ ही साथ उसमें कौन सी विभक्ति का प्रयोग हुआ है, वह शब्द है कि वह धातु का रूप है, इसको भी हमें देखना होगा, उसको पहचानना होगा, तभी हम इसके अर्थ तक सही सही पहुंच सकते हैं। तो पहला शब्द है रतनपुरस्य। यह शब्द है रतनपुर, मूल शब्द है। इसमें षष्ठी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है रतनपुर का के की। षष्ठी विभक्ति में क्या प्रयोग होता है? का के की, तो रतनपुर के। जनपदांतर्गते, जनपद के अंतर्गत। शताधिक वर्ष पूर्वम, शताधिक मतलब शताधिक यह भी दो शब्दों से मिलकर बना है, सत धन अधिक, सत धन अधिक, यहां पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। तो शताधिक पूर्व वर्ष पूर्वम अर्थात सौ से अधिक वर्षों से पहले। लगरा इति ग्रामात, लगरा यह गांव का नाम है, जैसे आप जिस स्थान पर रहते हैं उस स्थान का विशेष नाम है, उसी तरह से उस गांव का नाम, कौन से गांव का नाम, जिस गांव की चर्चा यहाँ इस बिलासा पाठ में किया जा रहा है, जो रतनपुर जनपद के अंतर्गत सौ साल पहले हुआ करता था।
तो उस गांव का नाम था लगरा। तो इति ग्रामात, ग्रामात ग्राम मूल शब्द है, पंचमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है गांव से या ग्राम से। स्वपत्न्या सह, स्वपत्न्या अपनी पत्नी के साथ, सह सहयोगी तृतीया भवति। स्वपत्नी, पत्नी मूल शब्द है, इसमें स्व उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, माने इसका योग हुआ है, स्व का योग कर दिए। तो पत्नी शब्द में तृतीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है। तृतीय विभक्ति का प्रयोग क्यों किया गया है? क्योंकि सह शब्द का प्रयोग हुआ है। सह क्या है? सह जो है उपपद विभक्ति है। तो उसमें अब जब विभक्ति प्रकरण में पढ़ेंगे तो वहां एक सूत्र आता है सह योगे तृतीया, अर्थात सह के योग, सह जिसके साथ में योग होता है उस शब्द में तृतीय विभक्ति का प्रयोग होता है। इसलिए यहाँ पर पत्नी शब्द में तृतीय विभक्ति का प्रयोग, षष्ठी का प्रयोग नहीं होकर तृतीय विभक्ति का प्रयोग सह के कारण हुआ है। तो स्वपत्न्या सह अपनी पत्नी के साथ जीवकोपार्जनार्थम जीविका अर्जित करने के लिए या आजीविका के लिए परशु नामनः कैवर्त्यः, परशु नामक कैवर्त्य निर्गतः गया। निर्गतः यह शब्द कैसे बनता है? नि, निः उपसर्ग है, गम धातु है, अक्त प्रत्यय है, पुल्लिंग एक वचन का यह रूप है, अर्थात गया। तो रतनपुर जनपदांतर्गते शताधिक वर्ष पूर्वं लगरा इति ग्रामात् स्वपत्न्या सह जीविकोपार्जनार्थं परशु नाम्नः कैवर्त्यः निर्गतः। इसका अर्थ होगा जन, जन रतनपुर जनपद के अंतर्गत सौ वर्ष से सौ वर्ष से अधिक से पहले लगरा नामक गांव से अपनी पत्नी के साथ आजीविका के लिए परशु नामक कैवर्त जो है गया, अर्थात लगरा गांव से भिन्न गांव आजीविका के लिए, रोजगार के लिए वह दूसरे गांव गया। यह जो वाक्य आया है इस वाक्य से संबंधित प्रश्न किया जा सकता है, यथा अस्मिन् वाक्ये क्रियापदम किम अस्ति। तो यहाँ पर क्रियापद है निर्गतः। इस वाक्य का कर्ता पद पूछा जा सकता है। इस वाक्य का अस्मिन् वाक्ये कर्ता पदम किम अस्ति, तो इस वाक्य का कर्ता पद है परशु, परशु गतः। तो कर्ता है, कर्ता अनुसार क्रिया भवति। तो क्रिया का जो रूप है वो कैसा है? यह सामान्य रूप नहीं होकर के कृदंत रूप का यहाँ प्रयोग किया गया है। आगे बढ़ते हैं। तौ अपरा नद्याः तटे अतिष्ठताम, तौ का प्रयोग किया गया है, सह तौ ते, यह तद मूल शब्द है, इसका तात्पर्य होता है वह।
यहाँ जो प्रयुक्त हुआ है तौ, ये पुल्लिंग प्रथम विभक्ति द्विवचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है वे दोनों। कौन दोनों? परसु और उसकी पत्नी, वे दोनों। अपरा नद्याह, अपरा छत्तीसगढ़ की जो नदियाँ हैं उनमें से एक प्रमुख नदी का नाम है अपरा। छत्तीसगढ़ की विभिन्न नदियों के नाम जानते हैं ना? हाँ, कौन कौन सी नदियाँ हैं? बिल्कुल सही है। जैसे हम देखते हैं इंद्रावती नदी है, महानदी नदी है, शिवनाथ नदी है, हसदो नदी है, अरपा नदी है। ये सभी छत्तीसगढ़ की प्रमुख नदियाँ हैं। तो इन्हीं प्रमुख नदियों में से एक नदी है अपरा। तो तौ अपरा नद्याः तटे, वे दोनों अपरा नदी के तटे, तट पर अतिष्ठताम रुक गए। यहाँ नद्याह जो शब्द है इसमें नदी मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है, नदी के तट पर रुक गए। अपरायाह तटे एकः लघु ग्रामः आसीत्। अपरायाह, अपरा मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है, इसका तात्पर्य होता है अपरा के तटे, तट मूल शब्द है, सप्तमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है, इसका तात्पर्य होता है तट पर। एकः पुल्लिंग शब्द है, एक लघु ग्राम, लघु मतलब होता है छोटा, ग्राम मतलब ग्राम या गाँव। तो अपरा नदी के तट पर एक छोटा सा गाँव आसीत था, एक छोटा सा गाँव था। उस नदी के किनारे में, अपरा नदी के किनारे पर एक छोटा सा गाँव था। परसु अपरा नद्याम प्रतिदिनम मत्स्याखेटम करोति स्म। अब परसु जो है उस नदी के तट पर किनारे, तट पर मतलब किनारे जो छोटा सा गाँव था उस गाँव में ही रुक गया और वहाँ रहकर ही वो अपनी आजीविका चलाने लगा। आजीविका के लिए वह क्या करता था? वह नदी जाता था और नदी में जाकर मछलियों को पकड़ता था। मत्स्याखेटम करोति स्म। तो परसु अपरा नद्याम, अपरा नदी में, नद्याम नदी सप्तमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है, इसका तात्पर्य होता है नदी में। प्रतिदिनम, प्रतिदिन रोज, यह सामासिक पद है। दिनम दिनम प्रति, ये इस तरह से इसका समास विग्रह करेंगे। यहाँ पर अव्ययी भाव समास का प्रयोग हुआ है। मत्स्याखेटम, मत्स्य मतलब मछली, आखेटम मतलब शिकार, अर्थात मछलियों का शिकार करता था, या कहें कि मछली पकड़ने का कार्य करोति स्म, करता था।
करोति मतलब करता है, स्म स्म यह जो क्या है, यह अव्ययवाचक पद है और इसका तात्पर्य होता है भूतकालिक अर्थ में इसका प्रयोग किया जाता है। इसका तात्पर्य होता है था, अर्थात किसी भी क्रिया में यदि किसी भी क्रिया के लट लकार में यदि स्म का प्रयोग किया जाए तो उसका अर्थ वर्तमान कालिक न होकर के या कहें कि लट लकार का न होकर के वह लंग लकार का अर्थ देने लगता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं करोति यह जो धातु शब्द आया है, पद आया है, इसका मूल धातु है क्री, लट लकार, प्रथम पुरुष एक वचन का ही रूप है और इसका तात्पर्य होता है करता है, लेकिन इसके साथ में स्म का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से पूरा क्रिया रूप क्या हो गया, करोति स्म, ये क्रिया रूप हो गया। और इसका तात्पर्य क्या हुआ, इसका तात्पर्य जो है वर्तमान कालिक ना होकर के भूतकालिक इसका तात्पर्य है, अर्थात करता था। तो परसु अरपा नद्याम प्रतिदिनम मत्स्याखेटम करोति स्म। तो परसु अरपा नदी में प्रतिदिन मछलियों, मछली पकड़ने का कार्य करता था। कभी-कभी प्रश्न पूछा जाता है, कोई भी वाक्य लिया जाए और उसमें से कर्ता क्या है, क्रिया क्या है, विशेषण क्या है, विशेष्य क्या है, इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे इस वाक्य पर आधारित प्रश्न पूछा जाए, परसु अरपा नद्याम प्रतिदिनम मत्स्याखेटम करोति स्म, अस्मिन् वाक्ये कर्ता पदम किम अस्ति? तो क्या होगा? तो यहाँ पर कर्ता पद है परसु, अस्मिन् वाक्ये क्रिया कर्ता पदम अस्ति परसु। प्रश्न पूछा जाए अस्मिन् वाक्ये क्रियापदम किम प्रयुक्तम, अर्थात इसमें क्रियापद कौन सा प्रयुक्त हुआ है, तब उत्तर होगा इस वाक्य में क्रियापद है करोति स्म। केवल करोति इतना नहीं लिखना है, पूरा क्या लिखेंगे, करोति स्म, क्योंकि स्म जो है उसके साथ जुड़ा हुआ है, उसके साथ लगा हुआ है, तो इसलिए क्रियापद क्या होगा, करोति स्म, ये क्रियापद हो गया। कालांतरेण, काल अंतरेण, कालधन अंतरेण इति कालांतरेण, दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। समय बीतने पर तस्य भार्या, उसकी पत्नी, भार्या मतलब होता है पत्नी, तस्य मतलब उसका या उसके, इसका भी तद जो है मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति एक वचन का यहाँ प्रयोग हुआ है। तो कालांतरण समय बीतने पर तस्य पत्नी वैशाखा, उसकी पत्नी वैशाखा, वैशाखा कस्या, कस्य पत्नी अस्ति, तो वैशाखा परशु पत्नी अस्ति, परसोह पत्नी भविष्य अस्ति। तो परसु कस्य, तो परसो, परसु कह रहे हैं तो परसों में षष्ठी विभक्ति लगाना पड़ेगा आपको, तो परसोह भार्या वैशाखा अस्ति ऐसा कहेंगे आप। तो कालांतरेण तस्य भार्या वैशाखा एकाम स्वस्थाम बालाम अजनयत, समय बीतने पर उसकी पत्नी वैशाखा ने एकाम स्वस्थाम बालाम, एक स्वस्थ बाला को, बाला अर्थात बालिका को, कन्या को अजनयत जन्म दिया। तो एकाम लिखा गया है। एकाम क्यों लिखा गया है? क्योंकि यह जो है बालाम, एकाम बाल स्वस्थाम बालाम, तो बालिका की विशेषता बताई गई है। किससे बताई गई है? एकाम स्वस्थाम, एक बालिक, एक स्वस्थ, ये क्या है? ये विशेषण पद है। विशेष्य क्या है? प्रश्न पूछा जा सकता है, तस्य भार्या वैशाखा एकाम स्वस्थाम बालाम अजनयत, अस्मिन् वाक्ये विशेषण पदम किम अस्ति? तो विशेषण पद होगा एकाम स्वस्थाम। अस्मिन् वाक्ये विशेष्य पदम किम अस्ति? तो यहाँ पर प्रयुक्त होगा अस्मिन् वाक्ये विशेष्य पदम अस्ति बालाम, क्योंकि विशेषण किसको बोलते हैं और विशेष्य किसको बोलते हैं? विशेष्य कहा जाता है जिसकी विशेषता बताई जाती है उसको विशेष्य कहा जाता है, और जिस शब्द से किसी व्यक्ति या वस्तु या संज्ञा की विशेषता बताई जाए वह शब्द जो है विशेषण कहलाता है। तो यहाँ पर विशेषण होगा एकाम स्वस्थाम और विशेष्य होगा बालाम। अजनयत मतलब जन्म दिया। तो समय बीतने पर उसकी पत्नी वैशाखा ने एक स्वस्थ बालिका को जन्म दिया। यह इस पंक्ति का अर्थ होगा। आगे बढ़ते हैं। सा बालिका लावण्यवती आसीत, वह बालिका लावण्यवती थी अर्थात बहुत सुंदर थी। सा मतलब होता है वह, यह इसका भी मूल शब्द है तद। तद स्त्रीलिंग प्रथम विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है वह, ये स्त्रीलिंग में। तो सा बालिका, वह बालिका लावण्यवती, लावण्यवती मतलब सुंदर थी या सौंदर्यवती थी। आसित, आसित यह शब्द जो है अस धातु से बना है, लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है, इसका तात्पर्य होता है था थे थी। तो सा बालिका लावण्यवती आसीत, वह बालिका सुंदर थी। लावण्येन तस्याः बिलासा इति नामकरणं भवत्। लावण्यन अर्थात सुंदरता के कारण से, लावण्य मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है, इस कारण से इसका तात्पर्य क्या हुआ? लावण्य से या लावण्य के कारण। तस्याह उसका, कस्याह बालिकायाह बिलासा इति नामकरणम अभवत्, अर्थात सुंदरता के कारण से, अर्थात वह विलास से युक्त थी, नैनों को रंजन करने वाली थी।
आनंद देने वाली थी, इसलिए उसका नाम उसकी सुंदरता के कारण बिलासा इति नाम, बिलासा नाम रखा गया। अर्थात लावण्येन तस्याः बिलासा इति नामकरणम भवत। सुंदरता के कारण उस बालिका का नाम बिलासा रखा गया। या कहें कि सुंदरता के कारण उसका बिलासा यह नाम रखा गया या यह नाम हुआ, ऐसा कह सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। बिलासा शैशव काले बाला बालैः सह क्रीडति स्म। बिलासा जो है वह शैशव काले, शैशव काले किसको कहते हैं? देखिए, एक शिशु कहते हैं, तो शिशु अवस्था जो होती है इसको कहा जाता है शैशव काल। जैसे बचपन कहते हैं या बाल्यकाल कहते हैं, किसको कहते हैं? जब बाल्यावस्था होती है उसको कहा जाता है बचपन। तो इसी तरह से शिशु अवस्था जो होती है इसको कहा जाता है शैशव काल। तो बिलासा शैशव काले अर्थात जब शिशु थी अर्थात छोटी बच्ची ही थी, तदैव बाला बालैः सह क्रीडति स्म, वह विभिन्न बाला बालैः सह अर्थात बालिकाओं और बालकों के साथ खेलती थी। आप भी खेलते थे ना? हाँ, हम देखते हैं, हम अपने आसपास देखते हैं, छोटे बच्चे जो होते हैं वे छोटे बच्चों के साथ, बालकों के साथ भी और बालिकाओं के साथ भी मिलकर खेलते हैं। तो इसी तरह से बिलासा भी बचपन में बालिकाओं और बालकों दोनों के साथ मिलकर खेलती थी। यहाँ पर सह का प्रयोग हुआ है, सहयोगे तृतीय, इसलिए बालैः अर्थात बालकों के साथ, बाल अर्थात बालक, बाला मतलब बालिका, दोनों का शब्द रूप चलाएं शब्द रूप बनेगा। जैसे बालह आया, बालैः जैसे शब्द बना है, ये कैसे बना है? यह शब्द बनता है बालेन बालाभ्याम बालैः। बाल शब्द में तृतीय विभक्ति बहुवचन का यहाँ प्रयोग हुआ, अर्थात बाला बालैः सह अर्थात बालकों के साथ भी और बालिकाओं के साथ, दोनों के साथ वह क्रीडति स्म। क्रीड धातु, क्रीड मतलब होता है खेलना, प्रथम पुरुष लट लकार, एक वचन का यहाँ प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है खेलता है, लेकिन इसके साथ में स्म का प्रयोग हुआ है। स्म का प्रयोग होने के कारण से इसका अर्थ लट लकार अर्थात वर्तमान काल का न होकर के लंग लकार अर्थात भूतकाल का यहाँ अर्थ यह शब्द देता है। कौन सा? क्रीडति स्म। तो बिलासा शैशव काले बाला बालैः सह क्रीडति स्म। बिलासा जो है शिशु अवस्था में बालिकाओं और बालकों के साथ खेलती थी। तस्यै बालकानां क्रीडनकम क्रीडनम च रोचते स्म। उसको बालकानाम अर्थात बालकों के, बालिकाओं की अपेक्षा बालकों के क्रीडनकम खिलौने, क्रीडनम च और खेल, खिलौना भी और खेल भी, किसके? बालकों के, किसको? तस्यै अर्थात बिलासा को। रोचते स्म, अच्छा लगता था। अब जैसे जैसे वह धीरे धीरे बड़ी हुई, शिशु अवस्था में तो बालिकाओं के साथ भी खेलती थी और बालकों के साथ भी खेलती थी, लेकिन जैसे जैसे वह बड़ी होती है उसको अब बालिकाओं की अपेक्षा बालकों के खेल और खिलौना ये दोनों उन्हें अच्छा लगता था। रुच योगे चतुर्थी भवती, रुच धातु अच्छा लगना अर्थ में चतुर्थी विभक्ति का योग होता है। तो यहाँ पर रुच धातु का प्रयोग हुआ है, रुच धातु का रूप हुआ है यहाँ पर रोचते। रोचते में रुच धातु है, लट लकार, आत्मनेपद का रूप है, प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है अच्छा लगता है, लेकिन इसके साथ में स्म का प्रयोग हुआ है। तो स्म का प्रयोग होने के कारण से इसका अर्थ हो गया रोचते स्म, इस पद का अर्थ हुआ अच्छा लगता था। तस्यै बालका नाम क्रीडनकम क्रीडनम च रोचते स्म, उसको बालकों के खिलौने और खेल अच्छा लगने लगा था। बिलासा अदम्य साहसिका आसीत, बिलासा जो है अदम्य साहसी थी, अर्थात वह साहसी बालिका थी। एकदा सुप्तम बालम नीत्वा वृक्कः पलायनम कुर्वम आसीत। एक बार सुप्तम, एकदा मतलब होता है एक बार, अव्यय पद है यह। सुप्तम मतलब सोते हुए, बालम मतलब बालक को, बच्चे को, नीत्वा, निधातु क्त्वा प्रत्यय का प्रयोग हुआ है यहाँ पर, और नी का मतलब होता है ले जाना, और नित्वा का तात्पर्य हुआ लेकर। वृक्कः, वृक्कः का मतलब होता है भेड़िया। पलायनम, पलायन का मतलब वो उसको लेकर, पलायन मतलब होता है भागना या जाना, एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए प्रस्थान करना, यह कहलाता है पलायन। तो पलायनम कुर्वन आसित, भाग रहा था। एकदा सुप्तम बालम नीत्वा वृक्कः पलायनम कुर्वन आसीत, अर्थात एक बार एक सोते हुए बालक को लेकर एक भेड़िया भाग रहा था। यहां पर प्रयुक्त हुआ है कुर्वन, ये शब्द जो है आप देख रहे हैं यहां पर क्री, कुर्वन शब्द कैसे बनता है? क्री धातु है, क्री का मतलब होता है करना, और इसमें सत्री प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। सत्री प्रत्यय का प्रयोग होता है तो अत या अन यह शेष बचता है। तो इस तरह से क्री धातु में कुर्वन, सत्री प्रत्यय का योग हुआ तो रूप बनता है कुर्वन, और इसका तात्पर्य होता है करते हुए, अर्थात यहाँ पर शब्द क्या प्रयोग हुआ है? पलायनम कुर्वन, अर्थात पलायन करते हुए।
अर्थात वह मानी यह सत्री और सानच प्रत्यय जो है, यह वर्तमान कालिक प्रत्यय है। अर्थात इसका जो प्रयोग किया जाता है तो वर्तमान काल में इसका अर्थ होता है। तो एकदा सुप्तम बालम नित्वा वृक्कः पलायनम कुर्वन् आसीत। एक बार सोते हुए बालक को लेकर भेड़िया भाग रहा था। तदा यह अव्यय पद है, इसका तात्पर्य होता है तब। बिलासा वृक्कम दंडेन ताड़यित्वा। वृक्कम मतलब भेड़िया को दंडेन, दंड मूल शब्द है और दंड का मतलब होता है डंडा। दंड भी होता है और डंडा भी होता है। दंड जो सजा के अर्थ में होता है वह अर्थ भी होता है और डंडा भी होता है, या लाठी जिसको कहते हैं। तो बिलासा वृक्कम दंडेन डंडे से ताड़यित्वा मार कर बालकम मुक्तम कृत्वा बालक को मुक्त कराकर मातरम समार्पयत, माता को समर्पित कर दिया। एक बार एक छोटे से बच्चे को लेकर भेड़िया जो है वहां से भाग रहा था और बिलासा ने उसे देख लिया। तो बिलासा क्या करती है, पास में रखे हुए डंडे को उठाई और उस भेड़िया का पीछा करते हुए गए और भेड़िए को डंडे से पीट पीट करके मार के भगा दिया। और इस तरह से वह बालक जो है उस भेड़िया से मुक्त हुआ। तो बालक को लाकर माता के सुरक्षित हाथों में उसे सौंप दिया। तो इसी प्रसंग को यहाँ लिखा है, तदा विलासा वृक्कम दंडेन ताड़यित्वा, तब बिलासा ने उस भेड़िया को डंडे से मारकर, ताजित्वा यह शब्द जो बना है ताज धातु है, अक्त्वा प्रत्यय का प्रयोग हुआ है और यह कर अर्थ में होता है, तो अर्थात मार कर। बालकम मुक्तम कृत्वा और बालक को मुक्त कृत्वा, क्री धातु त्वा प्रत्यय, इसका तात्पर्य होता है कर, करके। मातरम मातृ यह मूल शब्द है और यहाँ पर द्वितीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है, माता को समार्पयत, सम धन अर्पयत, समर्पित कर दिया। बालकैः सह बिलासा मल्ल कौशलम शिक्षते स्म। और बिलासा क्या करती थी, वह बालिकाओं की अपेक्षा बालकों के खेल उसको अच्छा लगता था और बाद में फिर और जैसे बड़ी हुई वह शिशु अवस्था से बालक अवस्था ही, बालक अवस्था से जैसे किशोर अवस्था में पहुंची तो किशोर अवस्था में आते ही वह क्या करती है, बालकैः सह बिलासा मल्ल कौशलम शिक्षते स्म। बिलासा जो है बालकों के साथ मल्ल कौशल अर्थात पहलवानी या कहें कि युद्ध कौशल का शिक्षा प्राप्त करने लगी थी। बालकैः सह बालकों के साथ बिलासा मल्ल कौशलम युद्ध कौशल शिक्षते स्म। शिक्षा धातु है आत्मनेपद का रूप है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का, शिक्षा प्राप्त कर रही थी, स्म का प्रयोग हुआ इसलिए भूतकालिक अर्थ हुआ, तो शिक्षते स्म, शिक्षा प्राप्त कर या कहें कि सीख रही थी। बिलासा बालकों के साथ मिलकर युद्ध कौशल सीख रही थी। इस वाक्य से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। बालकैः सह बिलासा मल्ल कौशलम शिक्षते स्म, अस्मिन् वाक्ये कर्ता पदम किमस्ति? तो कर्ता क्या है? बालकैः यह जो लिखा है यह कर्ता है या बिलासा करता है? तो देखिए कर्ता जो होता है वो सदैव प्रथम विभक्ति में होता है। प्रथम विभक्ति किस में लगा है? बालकई में लगा है कि बिलासा में लगा है? तो इसके लिए आपको शब्द रूप जानना होगा। तो शब्द रूप आप देखें तो बिलासा कहते हैं आकारांत है, आकारांत में आप जानते हैं जैसे लता का रूप होता है लता लते लता, ये रूप बनता है। तो इसी तरह से बिलासा कहेंगे। देखिए जितने नाम होते हैं उन सभी के शब्द रूप बनते हैं, संज्ञा जो शब्द होते हैं इनके सबके रूप बनते हैं। जैसे आप हैं, आपके भी नाम का रूप बनेगा। जैसे बिलासा, बिलासा का रूप बनेगा बिलासा बिलासे बिलासाह। तो यहां पर हम देखते हैं बिलासा जो है प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप है। यदि हम बालकई ये शब्द को देखें तो बालक इसका मूल शब्द है, तो इसका शब्द रूप देख लीजिए, बालकः बालकौ बालकाः बालकम बालकौ बालकान बालकेन बालकाभ्याम बालकैः। तो ये तृतीय विभक्ति बहुवचन का रूप है, यह कर्ता पद नहीं है। यह क्या है? यह करण है, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा। तो यह करण कहाँ होता है? तृतीय विभक्ति में करण होता है। यहाँ तृतीय विभक्ति बहुवचन को रूप लगा है किसमें? बालक में। तो इसलिए यह कर्ता पद नहीं है। तो कर्ता क्या है? बिलासा है। तो अस्मिन पद, अस्मिन वाक्ये बिला बालकैः सह बिलासा मल्ल कौशलम शिक्षते स्म, अस्मिन वाक्ये बिलासा इति पदम कर्तृपदम अस्ति। बिलासा जो है कर्ता पद है। प्रश्न पुनः पूछा जा सकता है कि बालकैः सह बिलासा मल्ल कौशलम शिक्षते स्म, अस्मिन वाक्ये क्रियापदम किम प्रयुक्तम अस्ति? अर्थात यहाँ कौन सा क्रियापद प्रयुक्त हुआ है? तो उत्तर क्या होगा? क्रियापद देखिए, क्रियापद है क्या? शिक्षते स्म। तो बालकैः सह बिलासा मल्ल कौशलम शिक्षते स्म, अस्मिन वाक्ये शिक्षते स्म इति क्रियापदम प्रयुक्तम अस्ति। ऐसा आप उत्तर दीजिए, बिल्कुल सही हो जाएगा। तम साहसम दृष्ट्वा जनैः तस्याः दलाय ग्राम रक्षणस्य दायित्वं प्रदत्तम। उसके इस साहस को देखकर दृष्टवा, दृश्य मूल धातु है, क्त्वा प्रत्यय का प्रयोग हुआ है और इस तरह से इसका रूप बना है दृष्टवा। ध्यान दीजिएगा, विभिन्न सब परीक्षा, विभिन्न परीक्षाओं में तरह तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, उनमें से कभी किसी शब्द रूप के आधार पर प्रश्न पूछा जा सकता है, धातु रूप जो दिया है उसके आधार पर प्रश्न पूछा जा सकता है, कृदंत प्रत्ययों का कहीं पर प्रयोग हुआ है तो उनको भी आपसे पूछा जा सकता है कि इसका प्रकृति क्या है, प्रत्यय क्या है, अर्थात धातु क्या है और प्रत्यय क्या है। प्रकृति प्रत्यय चुनो चिनुत, अर्थात प्रकृति और प्रत्यय क्या है दोनों को चयन करके या अलग अलग करके पृथक कुरुत कह सकते हैं। अर्थात प्रकृति क्या है, धातु क्या है, प्रकृति को ही धातु कहा जाता है या कहें कि धातु को प्रकृति कहा जाता है, और प्रत्यय, धातु और प्रत्यय को अलग करके लिखिए, ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है। इसी तरह से जो जिन गद्यांशों का हम अध्ययन कर रहे हैं उन गद्यांशों में जो अव्यय पद आ रहे हैं उन अव्यय पदों का भी चयन करने के लिए हमें कहा जा सकता है। तो इस तरह से हमारे बौद्धिक कौशल क्या है, अर्थात हम कितना समझ पा रहे हैं, इसकी परख उन परीक्षाओं के माध्यम से किया जाता है। तो यहाँ देखते हैं, दृष्टवा यह शब्द जो आया है, दृश्य धातु है, दृश्य मतलब होता है देखना। यदि हम धातु रूप की बात करें तो दृश्य को वहां पर पश्य हो जाता है, आ, लेकिन जब कृदंत प्रकरण में आते हैं तब वहां पर धातु का मूल रूप के साथ में ही कृदंत प्रत्यय का योग होता है। तो यहाँ पर दृश्य मूल धातु है, अक्त्वा प्रत्यय है और उसके योग से जो शब्द बना है वो है दृष्टवा, और इसका तात्पर्य होता है देख कर। शब्दार्थ भी पूछा जा सकता है। जनैः, जन मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति बहुवचन के रूप है और इसका तात्पर्य होता है लोगों के द्वारा। तो उसके साहस को देखकर लोगों के द्वारा तस्याह दलाय ग्राम रक्षणस्य दायित्वं प्रदत्तम, उसको दल के दलाय, दल के लिए ग्राम रक्षणस्य, ग्राम गांव के रक्षण के लिए दायित्वं प्रदत्तम, दायित्व दे दिया गया। अर्थात उसके साहस को देखकर लोगों के द्वारा उसको दल की रक्षा के लिए और गांव की रक्षा के लिए दायित्व दे दिया गया।